नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में।
देखिए study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है।
टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए।
देखिए ये हमारा इंस्टाग्राम का अकाउंट, आप इसको जरूर पेज को फॉलो कर लीजिए। Study for civil dot services है ये, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये। और इसमें देखिए अगर आप यहाँ देखेंगे हाईलाइट्स में हम लोग यहाँ पे, अ, पूरा के पूरे पिक्स एक साथ दे देते हैं जो आप कभी भी देख सकते हैं। बाकी हमारे स्टोरी पे कई सारे हम यहाँ पे डेली डेली डालते रहते हैं। स्टोरी के लिए इस पे क्लिक करेंगे तो डेली की डेली स्टोरी रहेगी। स्टोरी लेकिन जो होती है वो चौबीस घंटे के लिए होती है, लेकिन हम उसको इसलिए हाईलाइट में कर देते हैं ताकि आप लोग जो है इसमें अगर एक साथ सारी किसी पीडीएफ की पिक्स देखना चाहें तो आप यहाँ देख सकते हैं।
उम्मीद है कि आप सभी लोग पढ़ रहे होंगे इस समय। परीक्षा टल चुकी है तो इसका मतलब ये नहीं कि अब कभी होगी नहीं। कुछ लोगों को ऐसी भी उम्मीद है कि शायद ना हो, क्योंकि अगले साल चुनाव है, चुनाव के बाद फिर क्या होगा कोई नहीं जानता। देखिए, ये सब नहीं सोचना चाहिए। आपने फॉर्म भरा है तो आपको ये मानना चाहिए कि परीक्षा होगी और हम इसी बार क्लियर करेंगे, ये भी मानना चाहिए। इस चीज़ को जब आप स्वीकार करेंगे तो आपका दिमाग उसी हिसाब से काम करना शुरू करेगा। सकारात्मक चीज़ों को अपने दिमाग में डालिए, नकारात्मकता को दूर उखाड़ कर फेंक दीजिए, उसका कोई स्थान आपके दिमाग में नहीं होना चाहिए। ठीक, तो पढ़ते रहिए, जितना आप सकारात्मक बने रहेंगे, लगातार प्रैक्टिस करेंगे, उतना ही आपका आत्मविश्वास मजबूत होगा। आज हम लोग मॉक टेस्ट ये जो देखने वाले हैं ये पर्यायवाची शब्दों का है, प्रश्न भी झांक रहे हैं, उन्हें आप देख रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और एक बात और है कि समीक्षा अधिकारी के प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में जो हिंदी का पोर्शन होता है वो निर्णायक होता है। साठ प्रश्न ऐसे होते हैं कि उन्हें अगर आप बढ़िया से कर लेते हैं, उसमें बढ़त बना लेते हैं, तो बाकी हिस्से में भी आपकी पकड़ मजबूत हो जाएगी। देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि मसृण का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है। मसृण का अर्थ क्या होता है पहले तो आपको ये मालूम होना चाहिए। अब नीचे विकल्प दे रखा है चिक्कण, तुरिल, पिछिल और ये स्निग्ध है, यहाँ पे ग जो है वो आधा रहेगा। बताइए, और इसका जो करेक्ट आंसर है और इसका जो सही उत्तर है वो इसमें से कौन सा हो जाएगा बताइए। ख वाला हो जाएगा तुरिल। तुरिल शब्द जो है इसका तात्पर्य होता है नगाड़े की ध्वनि, ठीक है, नगाड़े की जो आवाज होती है उसको तुरिल कहा जाता है। और चिक्कड़, पिच्छिल और स्निग्ध, इन सब का अर्थ होता है मसृण, अर्थात मुलायम या चिकना या स्निग्ध। ठीक, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू को देखिए, इसमें कहा गया कि गाध का उचित पर्यायवाची बताइए। ये गाध है, ध है, ध्यान दीजिएगा। ठीक, तो यहाँ दिया हुआ है उथला, अथाह, गृध और गोधा। गोधा यानी गोह, एक सरीसृप होता है जो कि छिपकली के आकार का दिखता है लेकिन उससे बहुत बड़े साइज का होता है। इसको अंग्रेजी में मॉनिटर लिजार्ड कहते हैं। ठीक है, खतरनाक होती है। अब इसमें से बताइए, तो क्वेश्चन नंबर टू का क हो जाएगा, इसमें उथला। कहते हैं ना समुद्र को कि वो अगाध है, यानी उसके गहराई का कोई थाह नहीं है, उसका गहराई का कोई पता नहीं लगा सकता, तो इसीलिए इसका अगर अ हटा देंगे आप तो गाध का अर्थ होता है उथला, जिसमें कि गहराई ना हो। इसके बाद आगे चलते हैं, गृध मतलब गिद्ध को कहा जाता है, अथाह का अर्थ आपने सुना ही, गोधा क्या होती है वो भी जान गए। आगे चलते हैं, यहाँ देखें करबुर और शबल दिया है।
करबुर और शबल, दोनों शब्द जो है दोनों का अर्थ एक ही है। अब इनका आपको एक पर्यायवाची इसमें से ढूंढना है। तो दिया हुआ है चितकबरा, जिसके शरीर पर चित्तियां हो, मतलब एक रंग का नहीं हो, कई सारे बहुरंगे उसमें जो पैच है वो दिखाई देते हैं। जैसे आप पिल्लों को देखते हैं, कुत्ते के बच्चों को या कुत्तों को देखते हैं, बहुत सारे उसमें रंग मिले होते हैं, तो उन्हें चितकबरा कहा जाता है, वो वाला। उसके बाद दिया है गारद और चित्तल। घ वाले ऑप्शन में दिया है कि क और ग दोनों हो सकते हैं, तो बताइए। और इसका जो सही उत्तर है वो घ वाला ही होगा, यानी क वाला सही है और ग वाला सही है। इसे साफ कर लेते हैं। देखिए क वाला सही है चितकबरा। करबुर और शबल का मतलब क्या होता है? चित्तीदार, जिसका रंग एक जैसा नहीं हो, कई सारे रंग इसमें मिक्स हो, ठीक। और चित्तल का भी वही अर्थ होता है। गारद का मतलब क्या होता है? अच्छा, तो गारद ये सैन, सैन्य दस्ता या जो सैनिक टुकड़ी होती है उसको कहा जाता है, मतलब सैनिकों का एक छोटा सा दल है जो कि किसी अभियान पर गया हुआ है, तो उसको गारद कहेंगे। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं। देखिए ये प्रश्न काफी अच्छा है। जुन्हाई के झिलमिल प्रकाश में, जुन्हाई के झिलमिल प्रकाश में सरला जी टोकरी बुन रही थी। अब ये जो वाक्य है इसमें रेखांकित शब्द का आपको पर्यायवाची बताना है। तो रेखांकित शब्द कौन सा है? जुन्हाई है। इसका अर्थ पहले तो आपको पता होना चाहिए, जब तक आप अर्थ नहीं जानेंगे तब तक पर्यायवाची नहीं जान सकते। अब जरा नीचे जो विकल्प दिए हैं उनको देखिए। कौमुदी, द्युति, यहाँ धुति नहीं होगा बल्कि द्युति होगा, इस प्रकार का होगा, ठीक। द्युति, सीकर और सभी सत्य हैं का भी ऑप्शन है जो कि काफी अच्छा दिखाई देता है, लेकिन यहाँ चुनने की गलती मत करिएगा। देखिए चौथे वाले का करेक्ट आंसर क हो जाएगा, कौमुदी, ठीक। कौमुदी का मतलब क्या होता है? चांदनी, चंद्रमा की जो रोशनी होती है उसको ज्योत्सना भी कहा जाता है, जुन्हाई भी कहा जाता है। तो ये सब आपस में पर्यायवाची। बाकी जो है उसमें द्युति का अर्थ होता है चमक या कांति, ठीक। और सीकर, सीकर का मतलब जल बिंदु, पानी की जो बूंदें होती हैं खासतौर पे जो आसमान से बरसती हैं उनको सीकर कहा जाता है। तो इस प्रकार से अब ये कौमुदी वाला जो ऑप्शन है इसमें परफेक्ट होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं। इसमें कहा गया कि जो पर्यायवाची युग्म यहाँ पहले से दे रखे हैं उसमें से एक कोई गलत है और वही गलत वाला आपको खोजना है। तो देखकर बताइए। देखिए इसमें दिया है डाकू और बटमार, ये दोनों एक दूसरे के पर्यायवाची हैं ऐसा कहा गया है। खद्योत और उड़गन, खद्योत और उड़गन, ये जो शब्द है इन्हें आप देख रहे हैं तो ये आपस में पर्यायवाची। तादात्म्य और तद्रूपता, ये शब्द आपस में पर्यायवाची हैं। और खेह और कोश, ये शब्द भी आपस में पर्यायवाची हैं, ऐसा इसमें दिया है। बताइए कौन सा गलत? और इस पांचवें प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा घ वाला। खेह और कोश का जो इसमें मिलान कर दिया है ना वही गलत हो गया है। खेह का मतलब होता है राख या धूल, और कोश का मतलब संपदा से भी होता है, संग्रह से भी होता है, भंडार से भी होता है। हम कहते हैं कि हमारे, हमने अपना कोश भर के रखा हुआ है, राजकोष से इतना धन दे दिया गया, तो वो भंडारण से तात्पर्य। तो ये दोनों एक दूसरे के समानार्थी नहीं है बल्कि विपरीत है। बाकी जितना है जैसे डाकू और पटमार दोनों का अर्थ एक ही है, वही डकैती डालने वाला, चोरी करने वाला। खद्योत और उड़गन ये जुगनू को कहा जाता है। जुगनू जो रात में बरसात के दिनों में खासतौर पे टॉर्च लेकर घूमते हैं, जलते बुझते रहते हैं, तो वो वाले जो है उनको खद्योत और उड़गन भी कहा जाता है। तादाद में और तब, जो तद्रूपता यहाँ पर दिया हुआ है इसका क्या मतलब होता है? तो दोनों का अर्थ ये, ये होता है कि जैसे तल्लीन हो जाना, किसी चीज में डूब जाना, एकाकार उससे हो जाना, आत्मा और परमात्मा में मिलन हो रहा है, तो वो तादाद में यहाँ पर बैठ गया, ठीक, ये तात्पर्य। आगे चलते हैं।
प्रश्न संख्या छह को देखिए, इसमें कहा गया कि पाग, पाग, उष्णीय और साफा, तीन अलग अलग शब्द दिए हैं, इनका आपको पर्यायवाची ढूंढना है। पहला दिया है मोर, दूसरा दिया है पगड़ी, घ दिया है पट और ग वाले में कहा गया है कि क और ख दोनों सही है। तो जरा बताइए इसमें से कौन सा होगा। अब इसका अर्थ तो आप जानते हैं, साफा किसको कहते हैं, कहते हैं सिर पर साफा बांध लिया। तो इसमें अगर आप देखें तो मौर और पगड़ी ये दोनों ही इसके पर्याय हैं, मतलब ये सभी आपस में पर्यायवाची हैं। इतने सारे पर्यायवाची आप यहाँ देख पा रहे हैं। पाग, उष्णीय, साफा। उष्णीय क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये सिर पर गर्मी देता है, तो सिर को, सिर के ऊपर धारण करने का ये भी तात्पर्य होता है कि आप इसे गर्मी प्राप्त करने के लिए धारण कर रहे हैं। पाग रख ली यानी इज्जत, जो पाग होती है वो इज्जत की पर्याय होती है, तो पगड़ी को कहा जाता है। साफा भी बोलते हैं, मौर भी उसी को बोलते हैं, और जो पगड़ी होती है वो तो बोलते ही हैं। इसमें जो पट आप देख रहे हैं ना, पट का मतलब होता है वस्त्र, तो ये इसका पर्यायवाची नहीं होगा। इसका जो करेक्ट आंसर है वो ग हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन को देखें। इसमें तीन शब्द दे रखे हैं जो कि आपस में समानार्थी हैं। अब इनका आपको सही जो पर्यायवाची है वो ढूंढना है। तो अद्रि दिया है, ध्यान से देखिएगा, अद्रि है, भूभृत है, ये शब्द जो है ना इसे बहुत अच्छे से देख लीजिए, भूभृत और धराधर। यहाँ पर भू शब्द लगा हुआ है यानी पृथ्वी की कहीं बात हो रही है इसमें, थोड़ा सा आप अंदाजा लगा सकते हैं। धराधर, अब इसमें धरा शब्द का उल्लेख हुआ है, धरा भी पृथ्वी को कहा जाता है, तो इसका अर्थ ये हुआ कि ये चीज जो है ये पृथ्वी से जुड़ी हुई है। अब ये क्या हो सकती है बताइए? तो ये अचल हो सकता है, नग हो सकता है, महीधर हो सकता है, या इसमें सभी सत्य हैं ये हो सकता है। तो इसका घ हो जाएगा, सभी सत्य हैं, ये सभी पर्य जो पर्वत होता है उसके पर्यायवाची होते हैं। उसे अचल कहा जाता है क्योंकि वो एक जगह पे स्थिर होता है, चलायमान नहीं होता है। और वैसे ही नग उसे कहा जाता है, महीधर कहा जाता है। तो ये सब इसके पर्यायवाची। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देखें कुछ अरबी और फारसी पढ़ लेते हैं। खाविंद दिया है, इसे देखने में दिक्कत तो नहीं हो रही है, थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, देखिए अब अच्छा है। खाविंद, खाविंद का आपको पर्यायवाची ढूंढना है। तो यहाँ दे रखा है परवाना, बेमानी, शौहर और वाकफियत। जरा बताइए इसमें से पर्यायवाची होगा क्या और खाविंद का मतलब क्या होता है? तो खाविंद ये पति को कहा जाता है, ये उर्दू और अरबी के जो लफ्ज होते हैं उनमें पति को कहा जाता है और इसे शौहर भी बोलते हैं, ठीक। तो शौहर इसका पर्यायवाची हो जाएगा। बाकी अगर आप देखें तो परवाना यहाँ दे रखा है। परवाने का एक तो तात्पर्य होता है आदेश, जैसे आज्ञा पत्र आपके सामने आ गया, कोई इजाजत आ गई, परवाना उन्हें भेज दिया है, वो जल्दी ही आते होंगे, इस प्रकार से। और एक परवाना वो क्षमा और परवाना वाला होता है, मैं क्षमा हूं तू है परवाना, मुझसे पहले तू जल जाएगा, तो वो वाला परवाना भी होता है। तो वहां दीवाने से तात्पर्य होता है जो कि क्षमा पे मर मिटता है। तो वैसे दीवाने मत बनिएगा, चलिए। और बेमानी का मतलब क्या होता है? बेकार। वाकफियत का अच्छा क्या अर्थ होता है जरा बताइए। तो वाकफियत का मतलब होता है परिचय, कहते हैं ना उनसे मेरी जान पहचान है, तो वो वाली जो वाकफियत है उसकी यहाँ बात हो रही। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन को देखिए। जंत्री शब्द का उचित अर्थ क्या होगा? जंत्री, अच्छा शब्द है। अब यहाँ पर पत्रा दे रखा है, तिथि पत्र दे रखा है, पंचांग दिया हुआ है और सभी सत्य हैं ये भी दिया है। तो हो सकता है कि इसमें दो के अर्थ आपको अच्छे से जान, पता हो या आपकी जानकारी में हो, लेकिन जो पत्रा दिया है इसका मतलब जानते हैं? पहले के जो पंडित जी लोग होते थे ना, आजकल तो सॉफ्टवेयर का जमाना है, गूगल में सॉफ्टवेयर मतलब प्ले स्टोर से सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हैं, उससे कुंडली उंडली निकाल लेते हैं, वर कन्या की कुंडली मिला लेते हैं, फिर विवाह हो जाता है, वो अलग बात। लेकिन पहले के समय में पत्रा होता था, बड़े बड़े पोथी होते थे, वो अभी भी आते हैं, महावीर पंचांग और ऋषिकेश पंचांग ऐसे करके आते हैं, और उनका साइज ना उनको ऐसे फोल्ड करके रखा जाता है, जब खोलेंगे तो वो पूरा एक लंबी साड़ी जैसे हो जाएंगे, उनका लंबा साइज होता है, उसको लपेट के ही लेके चला जाता है। तो पंडित जी लोग जो है पोथी पत्रा लेकर चलते थे और उसमें देखकर साइज निकालते थे कि अच्छा ये वाली तिथि जो है वो बड़ी शुभ है, इस दिन कोई बाधा विघ्न नहीं आने वाला है, तो उसको कहा जाता था पत्रा। तिथि पत्र का भी वही मतलब है, उसमें भी तिथियां दर्ज होती हैं, पत्रा में भी वही होता था, नक्षत्र और तिथियां होती थी, और पंचांग में भी वही काम होता है। तो जंत्री का अर्थ अगर देखा जाए तो इन सभी से समानता रखता है, जंत्री का भी वही मतलब होता है, तो इसका हो जाएगा घ वाला। बिना शब्दों का अर्थ जाने या उस पर अंदाजा लगाए आप विकल्प चुनने की गलती मत करिएगा, नहीं तो प्रश्न गलत हो जाएंगे। प्रश्न संख्या दस को देखें, लांगुल ये जो शब्द है इसका आपको पर्याय इसमें से देखना है कि कौन सा नहीं है, मतलब तीन जो है वो पर्याय हैं इसके, लेकिन कोई एक इसमें से बाहर है। तो ये चुनना बहुत आसान है, इसमें से आप आराम से चुन सकते हैं। देखिए पहचान में भी आ रहा है, पुच्छ, पिछ और दुम। अब दुम का मतलब तो आप जानते ही हैं, कुत्ते की दुम, टेढ़ी की टेढ़ी, तो पूंछ से तात्पर्य है। अब पूंछ का ही एक शाब्दिक अर्थ होता है पुच्छ, और उसी को कहते हैं पिछ। ठीक, चिड़िया की पूंछ रहे तो उसको पिछ कहते हैं और जानवर की पूंछ रहे तो उसको पुच्छ या दुम कहते हैं। पहले इंसान की भी दुम होती थी। तो यहाँ पर जो ग वाला है दुम कटा, ये इसमें से बाहर है, क्योंकि आपने पूंछ ही काट ली तो पूंछ का ही पर्यायवाची कैसे हो सकता है, तो ग वाला हो जाएगा इसमें से बाहर, जो कि ना हो वो हमें ढूंढना है। और लांगुल का भी अर्थ होता है पूंछ, तो यहाँ पूंछ के इतने सारे पर्यायवाची आपको देखने के लिए मिले, लांगुल, पुच्छ, पिछ और दुम। ठीक, और दुम कटा का मतलब जिसकी पूंछ ना हो, काट ली गई हो। इसके बाद ग्यारहवें प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह में ये कहा जा रहा है कि पोच का पर्याय ढूंढिए। पोच जो शब्द है इसका आपको पर्याय ढूंढना है, तो इसमें निकृष्ट दिया है, तुच्छ दिया है, घटिया दिया है और सभी दिया है। ठीक, निकृष्ट, तुच्छ, घटिया और सभी, तो सभी होंगे। पोच का मतलब क्या होता है? जो बेकार हो, एकदम गया बीता हो, आखिरी बेकार चीज हो, उसको कहते हैं कि पोच है, और उसी को कहते हैं कि निकृष्ट चीज है, तुच्छ चीज है, घटिया चीज है, तो इसका घ वाला हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट वरेण्य। वरेण्य शब्द का आपको समानार्थी, समानार्थी मतलब समान अर्थ रखने वाला, अर्थात पर्यायवाची ढूंढना है। हालांकि दोनों में हल्का अंतर होता है, लेकिन यहाँ लेकर चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं। तो प्रवर दिया है, यहाँ देखें, प्रवर दिया है, प्रमुख दिया है, प्रधान दिया है, वो ग्राम प्रधान जो होते हैं उन्हीं से शाब्दिक अर्थ है, और घ वाला दिया है सभी। बताइए सभी होगा, चुन लिया जाए। तो बारहवां जो प्रश्न है इसका घ वाला हो जाएगा सभी, जितने हैं ना वो सभी वरेण्य से तात्पर्य रखते हैं। असल में वरेण्य का मतलब होता है वर्ण करने योग्य, मतलब जिसका वर्ण किया जा सके, जिसे कि सम्मान दिया जा सके, जिसे आमंत्रित किया जा सके, इस प्रकार के व्यक्ति को या इस प्रकार की चीज को कहा जाता है वरेण्य।
तो यहाँ प्रवर का भी वही तात्पर्य है, ज्येष्ठ या प्रमुख। प्रमुख शब्द तो खुद ही दिखाई दे रहा है, उसके अलावा प्रधान का भी वही तात्पर्य होता है। तो इसमें जो है घ वाला हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देखें, प्रायः, बहुधा, अधिकतर, अक्सर, ये चार शब्द आपने देखे। यह शब्द अर्थ में समानता रखते हैं। अब किस शब्द के साथ ये तालमेल बैठा लेंगे या पर्यायवाची उसके कहलाएँगे, ये आपको ढूंढना है। तो यहाँ दे रखा है प्रातव्य, प्रायशः, प्रायेण, और घ वाले में दिया है कि ख और ग दोनों सही है। ख और ग मतलब ये दोनों सही है, ऐसा इसमें कहा जा रहा है। और ये सही कहा जा रहा है, ख और ग वाला जो है इसमें एक जैसे अर्थ रखता है और वो इनके साथ अर्थ में समानता रखता है। प्रायशः, प्रायेण, प्रायः, बहुधा, अधिकतर, अक्सर, ये सब एक ही मतलब रखते हैं, पर्यायवाची। लेकिन प्रातव्य का मतलब क्या होता है? आपका भविष्य, आपका जो प्रारब्ध होता है उसको कहा जाता है। मनुष्य अपने प्रातव्य को अनायास ही प्राप्त कर लेता है, ये कहावत है। उसके लिए आपको कोई परिश्रम करना नहीं पड़ता है, परिश्रम आप खुद ब खुद करते जाते हैं। जैसे आपके भाग्य में आईएएस अधिकारी बनना लिखा होगा या समीक्षा अधिकारी बनना लिखा होगा या एसडीएम बनना लिखा होगा, तो आप अपने प्रातव्य तक पहुँच जाएँगे। घुमा फिरा कर आपका जो नसीब है वो आपको पहुँचा देगा, ऐसी मान्यता है। तो प्रातव्य का वो मतलब है। इसके बाद आगे चलते यहाँ देखिए चौदहवें नंबर के प्रश्न को, मौलाना इकबाल पहुँचे हुए शायर थे, यहाँ पर शायर होगा, शायर की शायरी। अब बताइए, इसमें रेखांकित शब्द जो दिया है ना, उसका अर्थ आपको बताना है। अर्थ का मतलब पर्यायवाची ही बताना है। अर्थ अगर पूछे ना तो उसको आप पर्यायवाची से जोड़कर देखिएगा, क्योंकि आयोग के प्रश्न पूछने की प्रवृत्ति निरंतर बदल रही है और वो टेढ़े से टेढ़े प्रश्न आपके सामने उपस्थित करेगा, इसीलिए ये अभ्यास प्रश्न दिए जा रहे हैं। तो चलिए, इसमें दिया है दबदबा, धाक, प्रताप और सभी सत्य हैं। तो बेशक इसमें सभी सत्य हैं, इन सभी का अर्थ जो है वो आपस में एकदम एक जैसा है और इकबाल का भी मतलब वही होता है। इकबाल जो शब्द है इसका भी वही तात्पर्य होता है, धाक या प्रताप। ठीक, इसके बाद पंद्रहवें प्रश्न में चलते हैं। यहाँ कहा गया कि भारतीय संविधान का प्राकथन एक श्रेष्ठ मार्गदर्शक है। घबराइए नहीं, लक्ष्मीकांत नहीं खुलने वाली है। यहाँ पर हम ये देखने वाले हैं कि प्राकथन शब्द जो है, प्राकथन जो दिया हुआ है, इसका उचित अर्थ क्या होता है। तो यहाँ दिया हुआ है उपोद्घात, देखिए, प्रस्तावना, पुरोवचन और सभी सत्य हैं। तो इसमें भी घ हो जाएगा, सभी सत्य हैं। उपोद्घात, इसके अलावा उद्वचन भी कहा जाता है, प्रस्तावना भी कहा जाता है, पुरोवचन कहा जाता है, इस प्रकार से संबोधन दिया जाता है। तो भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है वो संविधान का आमुख कही जाती है, तो आमुख शब्द भी यहाँ पर पर्यायवाची होगा। वो संविधान का परिचय देती, पूरे लंबे चौड़े संविधान को देखने से पहले कहा जाता है कि आपको प्रस्तावना को एक बार पढ़ना चाहिए। इससे आप ये समझ पाएँगे कि असल में जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो हमसे चाहता क्या है या उसकी मूल भावना क्या है। हालाँकि प्रस्तावना सबसे बाद में संविधान में जोड़ी गई, तो जो आमुख होता है ना वो पहले नहीं लिखा जाता, वो बाद में ही लिखा जाता है। किताब के बाकी हिस्से तैयार हो जाते हैं तब आमुख तैयार होता है। चलिए, तो इसका घ वाला हो जाएगा। इसके बाद सोलहवें नंबर के प्रश्न को देखें, प्रथित का पर्यायवाची आपको देखना है। ये प्रथित है और इस शब्द का आपको देखना है पर्याय। तो मशहूर दिया है, यहाँ देखें मशहूर दिया है, विस्तीर्ण दिया है, प्रस्तापित, प्रस्थापित दिया है और सभी सत्य हैं ऐसा दे रखा है।
तो इस सोलहवें प्रश्न का जो सही उत्तर है वो घ हो जाएगा, मशहूर, विस्तीर्ण और प्रस्थापित। मशहूर का मतलब क्या होता है? जिसका हूर दूर दूर तक फैला हुआ हो, ये विदेशी अरबी का शब्द है, ठीक। तो मशहूर यहाँ पर इसका भी शाब्दिक अर्थ वही है, जिसकी कीर्ति दूर तक फैली हुई हो। विस्तीर्ण का मतलब देखिए, विस्तीर्ण का वैसे तो शाब्दिक अर्थ होता है विस्तृत, लेकिन कीर्ति जो पताका फैलती है उसके बारे में भी कहा जाता है कि विस्तीर्ण है, मतलब इनका जो विस्तार है वो बहुत ज्यादा है, ये वाला। और प्रस्थापित का भी वही तात्पर्य है, एक होता है विस्थापित तो मतलब उसमें ये तात्पर्य होता है कि जमीन या उसकी जगह छुड़ाकर दूसरी जगह रख देना, स्थान उसका बदल देना, तो वो विस्थापित हो जाएगा। लेकिन प्रस्थापित का मतलब क्या होता है? उनकी जो स्थापना है वो प्र, प्र का मतलब यहाँ पर प्रगुण से तात्पर्य है, वो काफी विख्यात है। तो यहाँ प्रथित शब्द के ये सभी पर्यायवाची। इसके बाद सत्रहवें नंबर के प्रश्न को देखें, यहाँ पर तीन अलग अलग शब्द दिए हैं, रेणु दिया है, सिकता दिया है और रेणुका दिया है। बताइए कि इनका पर्यायवाची इनमें से जो नीचे शब्द दे रखे हैं उसमें से कौन सा होगा? बांसुरी हो सकता है, लता हो सकता है, बालू हो सकता है, या फिर सभी गलत हैं ऐसा भी हम कह सकते हैं। ये भी एक ऑप्शन हमारे पास। फिलहाल उसकी नौबत नहीं आएगी, इसका ग वाला हो जाएगा। बालू को कहा जाता है। बालू या जो महीन मिट्टी के कण होते हैं उनको भी कभी-कभी रेणुका या रेणु बोल दिया जाता है। और सिकता का भी वही तात्पर्य होता है, जो रेतीली धूल होती है उसको सिकता कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट, यहाँ पर लता और बांसुरी का अर्थ आप जानते ही हैं, उसमें बताने की जरूरत नहीं है। ब्रह्मा, ब्रह्मा जी जो है उनका समानार्थी शब्द आपको ढूंढना है, यानी पर्यायवाची ढूंढना है। तो यहाँ पर विरंची दिया है, देखिए विरंची दिया है, अब्ज योनि दिया है, चतुरानन दिया है और सभी सत्य हैं ऐसा भी दे रखा है। और घ वाला ही इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि जितने भी यहाँ दे रखे हैं वो सभी ब्रह्मा जी के ही पर्यायवाची। अब इनका शाब्दिक अर्थ मिले ना मिले, लेकिन इनका प्रसंगानुसार अर्थ मिलता है। जैसे देखिए विरंची दिया है, इसके अतिरिक्त अब्ज योनि दिया है। अब्ज का मतलब क्या होता है? कमल, और योनि मतलब उसकी योनि से पैदा हुआ, ठीक, योनि से ही जन्म होता है, तो वो वाला। तो अब्ज की योनि से असल में भगवान विष्णु की नाभि से एक कमल पहले निकलता है, वो खिलता है और उसके अंदर से ब्रह्मा जी की उत्पत्ति होती है, ये आप जानते हैं। और इसीलिए भगवान विष्णु को पद्मनाभ कहा जाता है। और उसके बाद चतुरानन, चतुरानन मतलब जिसके चार आनन हो, आनन मतलब चेहरा या जो सिर होता है उसकी बात हो रही है। तो ब्रह्मा जी का तीन ही सिर हमें दिखाई देता है, चौथा वाला भगवान शिव ने काट लिया था क्योंकि वो झूठ बोल रहा था। तो ऐसी कंडीशन में यहाँ जितने भी हैं वो सभी उनके पर्यायवाची। इसके बाद आगे चलते हैं, देखिए उन्नीसवां प्रश्न, बगुला, यहाँ दिया हुआ है बगुला और इसका उचित पर्याय आपको ढूंढना है। तो यहाँ दिया हुआ है बगुला, मतलब इसके पर्याय के तौर पे वक दिया है, बवंडर दिया है और सभी असत्य है ऐसा दिया हुआ है। बताइए इसमें से कौन सा होगा? तो इसमें से हो जाएगा बवंडर, जिसे कि आप साइक्लोन कहते हैं। साइक्लोन का ये छोटा रूप है, और बड़ा रूप जो होता है साइक्लोन असल में क्या है, चक्रवात होता है। फिलहाल बवंडर इसको कहते हैं बगुला। यहाँ इसको छोटे ऊ की मात्रा लगा देंगे तो इसका अर्थ बदल जाएगा, बगुला एक पक्षी होता है और वक उसी का पर्यायवाची। इसके बाद नेक्स्ट, काक चेष्टा बको ध्यानम, तो वहां जो वक होता है ना उसी की बात हो रही है। फिलहाल यहाँ बगुले का अर्थ होता है बवंडर। शर्वरी को देखिए, शर्वरी का आपको समानार्थी देखना है। शोणित होता है, व्रीड़ा होता है, यहाँ वीड़ा नहीं है व्रीड़ा है, नीचे एक समुद्री र लगा हुआ है ऐसे वाला। इसके बाद राका दिया है और रजनी दिया है, बताइए।
और इस बीसवें प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा घ वाला, रजनी को कहा जाता है। रजनी रात्रि को कहा जाता है और ये जो यहाँ शब्द है ना शर्वरी, ये भी रात्रि का ही पर्यायवाची है तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो घ हो जाएगा। बाकी जो शब्द है उनका भी अर्थ जानते चलिए। शोणित का मतलब क्या होता है? तो रक्त वर्ण जो होता है उसको शोणित कहा जाता है, या लाल रंग को भी आप कह सकते हैं, जो सुर्ख लाल होता है उसको कहते हैं शोणित। व्रीड़ा का मतलब क्या होता है? तो व्रीड़ा का मतलब लज्जा, संकोच। और रा का मतलब होता है पूर्णमासी की रात्रि। रा का मतलब भी रात्रि ही होता है, लेकिन जो चांदनी से भरी हुई मतलब पूर्ण चंद्र के साथ रात्रि निकलती है, उसको कहा जाता है राका। सभी रात्रि को नहीं कहा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को देखें। यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक है, यहाँ विलोल होगा ऐसे। विलोल बीची वल्लरी विराजमान मूर्धनी, ये पंक्ति कहाँ से ली गई है बताने की आवश्यकता नहीं है, तांडव मत करने लगेगा। देखिए उपरोक्त वाक्य में रेखांकित शब्द का उचित अर्थ आपको बताना है, तो रेखांकित है कहाँ पे? ये वीची है भाई, देखिए ऐसे लिखा जाएगा, थोड़ा सा इसमें करेक्शन कर लीजिएगा। हाँ, विलोल वीची वल्लरी विराजमान मूर्धनी, तो वीची का अर्थ बताइए। देखिए हिलोर होगा, लहर होगा, ऊर्मी होगा, या फिर सभी सत्य हैं ऐसा कहा, कहा जा सकता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का जो राइट आंसर है वो घ हो जाएगा, सभी सत्य हैं। इसमें हिलोर, लहर, उर्मी सभी एक दूसरे के समानार्थी हैं। जो लहरें उठती है ना पानी में, खासतौर पे समुद्र की जो ऊंची ऊंची लहरें होती हैं, उनको कहा जाता है उर्मी, लहर या हिलोर, और उसी को कहा जाता है वीची। अब ये जो शब्द है यहाँ पर एक एक देख लीजिए। विलोल का अर्थ होता है लहराता हुआ, वीची मतलब क्या? लहरें, तो लहराती हुई लहरें। और वल्लरी का मतलब क्या होता है? लता या मंजरी। तो वह लता या मंजरी की भांति भगवान शिव से लिपटी हुई है। ये गंगा जी की बात हो रही है। भगवान शिव की जटा से जब गंगा निकलती है ना, तो वो लहरदार तरीके से बाहर आती है, पूरी धारा नहीं निकलती है, एक छोटी सी धारा निकलती है, तो उसी का वर्णन हो रहा है। और मूर्धनी का मतलब होता है श्रेष्ठ, ठीक, मूर्धन्य जो कहा जाता है, मूर्धन्य विद्वान है, तो श्रेष्ठ और विराजमान है वो, मतलब ऐसे जो मूर्धनी है, ऐसे जो श्रेष्ठ पुरुष हैं, वो कैलाश पर्वत पर विराजमान है और मैं उनकी स्तुति करता हूँ। ये रावण के द्वारा लिखित जो यहाँ पर शिव स्त्रोत है, शिव तांडव स्त्रोत है, उसका यहाँ लाइन लिया गया है, उसमें आप देख रहे हैं। तो विलोल का मतलब क्या होता है? विलोल का मतलब यहाँ बताइए, लहराता हुआ। वल्लरी का मतलब लता या मंजरी, और बीची का अर्थ आपने देखा लहर होता है, विराजमान मतलब जो आसीन है यहाँ पर प्रतिष्ठा के साथ, और मूर्धनी मतलब जो श्रेष्ठ पुरुष है। तो यहाँ इसका घ वाला हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को देखिए। लुंठक, ये शब्द जो है इसका आपको अर्थ ढूंढना है, अर्थात पर्यायवाची ढूंढना है। तो यहाँ दिया है बांका, निर्ख, लुटेरा, और सभी गलत है ऐसा दिया हुआ है, गलत वाला चुनेंगे तो सब गलत हो जाएगा, तो उसको मत चुनिएगा। बचे हुए तीन विकल्पों को देखिए, यानी क, ख, ग, बताइए। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा लुटेरा। लुंठक, लुटेरा जो है वो तद्भव है असल में, और उसका जो शुद्ध तत्सम शब्द है उसको कहा जाता है लुंठक, जो कि लोगों को छल कर या डरा धमका कर यदा कदा लूट लिया करता है। और बांका का मतलब क्या होता है? तो बांके बिहारी तिरछा इसका मतलब होता है। बांके बिहारी वो आप देखते हैं ना, भगवान कृष्ण जो है वो एक पैर दूसरे पैर पर रखकर और तिरछे खड़े हो जाते हैं, उसके बाद मुरली बजाते हैं, ऐसा वो रासलीला में या गोपियों के साथ करते हैं। तो उस समय की जो उनकी मुद्रा है उसकी वजह से उन्हें बांके बिहारी कहा गया। तो बांका का मतलब तिरछा, निरख का मतलब क्या होता है बताइए।
तो निर्ख का अर्थ होता है दर या भाव, किसी चीज की इस दर से हमने अनाज खरीदा या इस दर से ब्याज लगा तो उसको कहा जाता है निर्ख या भाव को कहा जाता है। इसके बाद तेईसवें प्रश्न को देखते हैं। यहाँ देखिए छर्दी दिया है। अब छर्दी का आपको पर्याय ढूंढना है, तो यहाँ आ की नहीं बल्कि ओ की होगा। हया दिया है, लिप्सा दिया है और मेह दिया है। तो हया मतलब शर्म होता है, लिप्सा मतलब लालसा होता है, और मेह का मतलब क्या होता है जरा बताइए। देखिए मेह का मतलब होता है वर्षा या बादल, दोनों को कहा जाता है। मेह बरस उठे ऐसे बोलते हैं। तो वर्षा आई, मूल रूप से ये बादल का पर्यायवाची है। यहाँ वर्षा को तो एक प्रक्रिया के तौर पे देखते हैं ना, जैसे आप अंग्रेजी में ट्रांसलेशन करते हैं तो वहाँ रेन जो है वो क्रिया या वर्ब के तौर पे दिखाई देती। यहाँ देखिए छर्दी का मतलब होता है उल्टी, जो वॉमिटिंग होती है उसके बारे में कहा जा रहा है, तो उसको ओकी कहते हैं। ठीक, तो इसका क वाला हो जाएगा, बाकी सभी गलत है। क वाले को हमने चुना। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर को देखिए। आपणिक, ये जो शब्द है इसका पर्यायवाची आपको देखना है। तो पणेशालिक है, यहाँ ध्यान से देखिएगा, पणेशालिक है, अहेरी है, व्यापारी है और जरट है। बताइए, तो पर्णशालिक मतलब होता है पंसारी, जो कि किराने की दुकान किया रहता है, क्रय विक्रय का काम करता है, लेकिन उसकी एक विशेष कैटेगरी यहाँ पर है, है ना। मतलब पंसारी उसके सीमित क्षेत्र होते हैं, सीमित सामान वो बेचता है। लेकिन आपणिक का अर्थ ये होता है कि जो क्रय विक्रय का काम करे बड़े पैमाने पर करे, छोटे पैमाने पर दुकान खोल कर ना बैठे, बड़ा उद्योगपति हो और वो बेच भी रहा है खरीद भी रहा है, तो उसको क्या कहेंगे, व्यापारी कहेंगे। थोड़ा सा अंतर है, आप गलती से अगर पणेशालिक चुनेंगे तो गलत हो जाएगा। तो इसमें छोटे स्तर का जो व्यापारी होता है जिसको कि पंसारी या शालिक कहा जाता है, उसको पणेशालिक भी कहते हैं। फिलहाल इसका ग उत्तर होगा। आगे चलते हैं। अहेरी का मतलब अच्छा क्या होता है, इसमें दो शब्द और भी हैं। अहेरी का मतलब होता है शिकारी या बहेलिया, जो चिड़ियों को फंसाने का काम करता है। और जरठ का मतलब होता है जो एकदम सठियाए हुए वृद्ध लोग होते हैं, उनकी बात हो रही है, मतलब एकदम उनके ऊपर जरा रोग जो है वो हावी हो गया है, जर्जर हो गए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव को देखते हैं। यहाँ देखिए दो शब्द दिया है, दंडी और परिव्राजक। अब इनका आपको अर्थ बताना है, यानी पर्यायवाची ढूंढना है। तो संन्यासी, विरत और बैरागी सभी सत्य हैं, कोई दिक्कत नहीं। दंडी उनको इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो हाथ में दंड लेकर चलते हैं, डंडा। और परिव्राजक उन्हें इसलिए कहा जाता है क्योंकि क्योंकि वो जो परिवज्रा नाम का व्रत होता है उसको धारण करते हैं। ये बौद्ध धर्म से लिया हुआ शब्द है। और संन्यासी आप जानते ही हैं, विरत का मतलब वो संसार से विरक्त हो गए, वैराग यानी उन्हें वैराग्य की प्राप्ति हो गई है, मतलब वो मोह माया से मुक्त हो चुके हैं। तो घ वाला सही। इसके बाद अगले वाले को देखें, यहाँ देखें सदा सुतगिन दिया है और रामजनी दिया है, अच्छे शब्द है। अब इनका आपको पर्यायवाची ढूंढना है। तो ये कुटनी के पर्यायवाची होते हैं, मंगलमुखी के पर्यायवाची होते हैं, वारांगना के पर्यायवाची होते हैं, या सभी के होते हैं। तो शब्द भले ही अनोखे लगे लेकिन इसका घ वाला हो जाएगा। असल में ये जितने भी हैं ना, ये वैश्य को कहे जाते हैं, मतलब जो नगर वधु कही जाती थी या नृत्य संगीत दिखाकर और अपने देह का व्यापार करके अपना काम करती हैं, तो उन्हें वेश्या कहा जाता है। तो इस प्रकार की उन्हें सदा सुतगिन भी कहते हैं, रामजनी भी कहते हैं, मंगलमुखी वारांगना भी बोलते हैं और कुट्टनी भी बोलते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन को देखिए। पुंश्चली, ये जो पुंश्चली दिया हुआ है इसके लिए आपको एक उपर्युक्त शब्द ढूंढना है, माफ कीजिएगा उपयुक्त शब्द ढूंढना है। तो ये स्वैरिणी का पर्यायवाची है, वृथा का पर्यायवाची है, गवेषणा का पर्यायवाची है या माक्षिक का पर्यायवाची है, बताइए।
तो पुंश्चली जो शब्द है ये अभी आपने ऊपर देखा ना वेश्या या वारांगना, तो उसी का पर्यायवाची है और उसको स्वैरिणी भी कहा जाता है, जो कि अपनी स्वेच्छा से रमण करती है, ठीक, उसके ऊपर कोई सामाजिक बंधन नहीं होता है और इसीलिए उसे हेय दृष्टि से देखा जाता है। हालांकि इसमें भी जो व्यापार होता है इसमें लोगों की मजबूरी होती है, महिलाएं खुशी से नहीं करती। चलिए, तो क वाला हो जाएगा। वृथा मतलब व्यर्थ, गवेषणा का अच्छा क्या मतलब होता है? खोज होता है, खोज या अनुसंधान जिसे आप कहते हैं। और माक्षिक का अर्थ होता है शराब, दारू जिसे कहा जाता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 28 में चले आते हैं। देखिए, हनुमान चालीसा ये तुलसीदास जी की संभवतः सबसे पहली रचना थी। लगभग 15-16 वर्ष की अवस्था में जब उन्हें एक ब्रह्म राक्षस नाम के भूत का डर लग रहा था, अपने गुरु के आश्रम में वो रहते थे, वाराणसी में वो शेष सनातन के यहाँ शिक्षा प्राप्त कर रहे थे और उनके जो सहपाठी थे उन्होंने डरा दिया कि भाई भूत प्रेत जो है वो काशी जी में बहुत घूम रहे हैं और बाहर निकलना मत, नहीं तो जो पिशाच है वो उठा ले जाएंगे। तो ऐसी कंडीशन में वो डर रहे थे, तो वो डरने की वजह से भगवान हनुमान जी की स्तुति करते हैं। और जो हनुमान चालीसा वो रचते हैं उसमें 40 पद होते हैं और उसकी जो अंतिम पंक्तियां हैं वो यहाँ पर दी हुई हैं। इसमें उन्होंने कहा है ना कि तुलसीदास सदा हरि चेरा कीजय नाथ हृदय मह डेरा। तुलसीदास जो है वो सदा हरि के चेरा हैं, अर्थात हरि के दास हैं। और कीजय नाथ हृदय मह डेरा मतलब जो हे नाथ अर्थात भगवान राम की बात हो रही है, आप मेरे हृदय में निवास करिए। मह मतलब मेरे, हृदय मतलब हर्ट आप जान ही रहे हैं, और डेरा मतलब निवास। तो भगवान अगर हृदय में निवास करेंगे तो फिर डर काहे का। चलिए, अब इसमें दो जो शब्द दिए हैं ना वो अंडरलाइन है, एक तो चेरा है और दूसरा डेरा है। अब बताइए कि ये जो शब्द युग्म दिया है इसके लिए पर्याय युग्म कौन सा होगा, मतलब इन दोनों का आपको पर्याय ढूंढना है, वो भी सही पेयर में। तो यहाँ देखिए भृत्य होगा, ये ऐसे लिखा जाएगा, ठीक, यहाँ थोड़ा सा गलती हो गई है। भृत्य और कटक, सरणी और निवास, दास और बसेरा, या सभी सत्य हैं। तो सभी इसमें सत्य नहीं हो सकते क्योंकि जितना दिया है ना उसमें ख वाला मिस्टेक करेगा, ख वाले को अगर आप चुन लेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो ग हो जाएगा। दास मतलब क्या, चेरा जो कि चाकरी करे, और डेरा मतलब बसेरा, निवास करना। तो इसका ग वाला जो उत्तर है वो सही होगा। इसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ देखिए अनीकनी दिया हुआ है। अनीकनी इस शब्द के लिए पर्यायवा, पर्यायवाची आपको ढूंढना है। तो यहाँ फौजी दिया है, वामा दिया है, सुभगा दिया है और सैन्य दिया है। बताइए, तो अनीकनी वैसे तो सेना के पूरे दस्ते को नहीं कहा जाता, लेकिन ये सैन्य का पर्याय हो सकता है। पर्यायवाची शब्दों में छोटा मोटा अंतर जो है वो निग्लेक्ट कर दिया जाता है, उसको नजरअंदाज करके ही चलते हैं। तो अनीकनी सेना का एक, सेना का एक अंग होता है, ठीक, अक्षौहिणी, अनीकनी, इस प्रकार से सेना की वैरायटी होती है। तो सैन्य का ये पर्यायवाची हो जाएगा। सुभगा ये स्त्री को कहा जाता है, वामा भी उसी को कहा जाता है, और फौजी आप जानते ही हैं। इसके बाद आगे चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी, इसमें अनुशंसा का उचित समानार्थी आपको ढूंढना है और यहाँ दे रखा है अभिस्ताव, प्रस्ताव, सुष्ठु और नसेनी शब्द है ना। अब इसमें से बताइए, कोई एक ही आपको चुनना होगा, इसमें ऐसा ऑप्शन नहीं है कि सब चुन सके। और इसका जो राइट आंसर है वो क हो जाएगा, अभिस्ताव। ठीक, अनुशंसा और अभिस्ताव इसका मतलब होता है अनुमोदन करना, किसी की बात को प्रशंसा के साथ समर्थन करना। एक होता है कि सामान्य समर्थन दे रहे हैं और दूसरा होता है कि हम उसके ऊपर अपना ठप्पा लगा दिए कि हाँ ये बात हमें भी स्वीकार्य है और इन्होंने बड़ी अच्छी बात कही है, यानी उनकी तारीफ भी की, तो उसको कहते हैं अनुशंसा और उसी को दूसरे शब्दों में कहते हैं अभिस्ताव, एक ही अर्थ।
बाकी जो आप देख रहे हैं, प्रस्ताव मतलब आप जानते हैं प्रपोजल। सुष्ठु का मतलब अच्छा क्या होता है? तो सुष्ठु का मतलब होता है अतिशय, ढेर सारा, अनंत भी कह सकते हैं। और नसेनी का मतलब होता है बांस की सीढ़ी। जब सीमेंट वाली सीढ़ी नहीं होती तो लोग बांस की जो सीढ़ी बनाई जाती है उसको लगाकर चढ़ जाते हैं, तो उसको नसेनी बोलते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, इसका क सही था। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन को देखें, तद्रूप तत्सम तुल्य, ये जो शब्द है ना, तीन शब्द यहाँ है, ध्यान दीजिएगा, ये तीनों शब्द समान अर्थ रखते हैं, मतलब एक जैसे हैं। अब ये किसके साथ समानता रखते हैं वो आपको देखना है। तो इसमें अगर आप देखें तो इसका जो शाब्दिक अर्थ है वो बराबर के साथ सही बैठता है। तद्रूप यानी उसी रूप का, अर्थात उसके बराबर, तत्सम यानी उसी के जैसा, उसी के समान, तो ये भी बराबर से तात्पर्य है। और तुल्य यानी उसी के तुल्य है, अर्थात उसी के जैसा है। इसका जो क वाला उत्तर है वो सही है। विशुद्ध का मतलब क्या होता है? जो एकदम से प्योर हो, इसके अंदर कोई अशुद्धि ना हो। और समन्वय का मतलब तालमेल होता है, तो बाकी सभी इसमें नहीं होंगे, सिर्फ क वाला इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद बत्तीसवें की ओर चलते हैं। यहाँ दे रखा है बहिष्ट। अब बताइए, बहिष्ट का आपको इसमें से अर्थ ढूंढना है। तो तंदुरुस्त दिया है, जिसका कि स्वास्थ्य काफी उत्तम हो, हट्टा कट्टा। जाहिर यानी प्रत्यक्ष तौर पे, जाहिल यानी बेवकूफ या मूर्ख जो कि पढ़ा लिखा ना हो, और स्वर्ग। अब बताइए, तो इसका बहिष्ट हो जाएगा, मतलब स्वर्ग का जो बहिष्ट यहाँ ऑप्शन होगा वो परफेक्ट होगा, तो हम घ वाले को चुन लेते हैं, घ वाला इसमें हमारा ऑप्शन सही होगा। बाकी जो है वो इसके नहीं हो सकते, वो आप देखकर भी समझ सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की ओर चलते हैं। यहाँ दिया हुआ है द्विरद और करी, ये दो शब्द हैं। अब इनका आपको पर्याय ढूंढना है। तो ये वितुंड के पर्यायवाची है, मतंग के पर्यायवाची है, हस्ती के पर्यायवाची है, या फिर सभी के हैं। असल में यहाँ पर हस्ती नहीं होगा बल्कि हस्ती होगा, इस प्रकार से हस्ती होगा, छोटी की मात्रा होगी, देख लीजिए। और इसका घ वाला हो जाएगा, सभी के पर्यायवाची है। द्विरद, करी, वितुंड, मतंग, हस्ती, ये सब हाथी को कहा जाता है। जितना भी यहाँ पर्याय आप देख रहे हैं ना, ये सभी हाथी के लिए कहा जाता है। वितुंड क्यों कहते हैं? क्योंकि उसकी जो तुंड अर्थात सूंड होती है वो टेढ़ी होती है, सीधी वो कभी नहीं रखता। तो घ वाला इसका सही हो जाएगा। इसके बाद next question number thirty four, Shiv का पर्यायवाची इसमें से कौन सा नहीं है? शिव का पर्याय जो ना हो वो ढूंढना है। तो भाग्यशाली, शिव का अर्थ क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक। तो महादेव को तो उनके नाम से संबोधित किया ही जाता है, भगवान शंकर या भगवान शिव, लेकिन इसका अर्थ होता है भाग्यशाली, इसका अर्थ होता है कल्याणकारी। शिव शब्द में अनेकों अर्थ छिपे हुए हैं, लेकिन इसका अर्थ कहीं भी देव मूर्ति के तौर पे नहीं देखा गया है, तो देव मूर्ति इसमें से बाहर है, जो कि इसके पर्याय के तौर पर नहीं देखा जाता है। बाकी सभी होंगे। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देखें पैंतीसवां, और पैंतीसवें वाले में थोड़ी और एक्स्ट्रा जानकारी है। यहाँ सारंग शब्द का आपको पर्याय ढूंढना है। सारंग एक ऐसा शब्द है जिसके साथ बहुत सारे जो पर्यायवाची है वो मेल खा लेते हैं, तो यहाँ लोगों को कंफ्यूजन हो जाता है। कोयल का पर्यायवाची है, चातक का पर्यायवाची है, बाज का पर्यायवाची है, सभी का पर्यायवाची है। और यहाँ पर नोट में दे रखा है कि सिंह, हंस, मोर, ये तीनों जो जीव आपको दिखाई दे रहे हैं ना, सिंह मतलब शेर, तो इन सभी का पर्याय जो है वो सारंग होता है। अब देखिए इतना ज्यादा इसमें डाइवर्सिटी है, तो यहाँ हो जाएगा घ वाला। बाज को भी सारंग कहते हैं, चातक को भी सारंग कहते हैं, कोयल को भी सारंग कहते हैं, सिंह को सारंग कहते ही हैं, हंस को भी बोलते हैं और मोर को भी बोलते हैं। यहाँ कतई आप भ्रम में मत रहिएगा।
ठीक, तो इसका घ वाला। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स को देखिएगा। रुख दिया हुआ है। अब ये जो रुख है ना, ये रुख नहीं है, मतलब इसमें आप ध्यान से देखें तो छोटे ऊ की मात्रा नहीं है, ये बड़ा ऊ है, खींचकर आगे की तरफ लगाया गया है। तो रुख का आपको पर्यायवाची बताना है। अब बताइए, इसमें ये मनोभाव का पर्यायवाची है या शतरंज के मोहरे का पर्यायवाची है या चेहरे का पर्यायवाची है या फिर सभी का है? तो ये सभी का है। जो रुख शब्द है ना, ये सभी के लिए पर्यायवाची के तौर पे इस्तेमाल होता है। ये मनोभाव को भी दर्शाता है, उनका रुख जो है वो हमें अच्छा नहीं लगा, मतलब कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, वो गुस्से में लग रहे हैं, तो उनका जो मनोभाव है वो हमें अच्छा नहीं लग रहा है। शतरंज के जो मोहरे होते हैं उससे आप श और मात देते हैं, चेकमेट कर देते हैं, तो वो वाला जो उसमें खेल होता है उसके मोहरों को कहा जाता है रुख। उसके अतिरिक्त चेहरे को कहा जाता है, तो ये सभी का पर्यायवाची हो जाएगा, इसका घ वाला विकल्प। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में चलते हैं। यहाँ दिया है पिंगल, और पिंगल के लिए आपको बताना है कि इसका अर्थ क्या है। अर्थ अर्थात पर्यायवाची ही ढूंढना है। तो ये एक पक्षी को कहा जाता है, बंदर को कहा जाता है, पीले रंग को पिंगल कहा जाता है और सभी को कहा जाता है। तो देखिए इसमें सभी को कहा जाता है। बंदर के लिए भी पिंगल इस्तेमाल होता है, पीले रंग को भी पिंगल कहा जाता है और पक्षी के लिए भी इस्तेमाल होता है, तो इसका घ हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ देखिए ये एक पंक्ति दी हुई है, इसमें कहा जा रहा है तात मोर अति पुण्य बहुता, देखऊ नयन राम कर दूता। रामचरितमानस के सुंदरकांड से ये पंक्तियां ली गई हैं और इसमें माता सीता जो है वो हनुमान जी से वार्तालाप कर रही हैं जब उन्हें अशोक वाटिका में रावण किडनैप करके रखा हुआ रहता है, तो वहां हनुमान जी जाते हैं और उनसे माता सीता से भेंट करते हैं, भगवान राम की जो अंगूठी है वो उन्हें दिखाते हैं। तो ये कहती हैं कि जब पहचान जाती है उन्हें तो कहती हैं कि तात मोर अति पुण्य बहुता, मेरा पुण्य जो था वो काफी फलीभूत हो गया है और मैंने साक्षात एक रामदूत का दर्शन कर लिया है अपने नयनों से, इन नयनों से मैंने रामदूत का अर्थात हनुमान जी का दर्शन कर लिया है, ये मेरे पुण्य का ही परिणाम। तो ये पंक्तियां हैं। अब इसमें से आपको ये बताना है कि जो रेखांकित पंक्ति दी हुई है, माफ कीजिएगा, रेखांकित शब्द दिया है तात, तात शब्द का आपको समानार्थी शब्द यानी पर्यायवाची ढूंढना है। तो ये ऐसा शब्द है जैसे आपने पीछे सारंग देखा था ना, वैसे इसमें भी बहुत डाइवर्सिटी है, विविधता पाई जाती है, इसके बहुतेरे अर्थ होते हैं। तो यहाँ जितने भी आप देख रहे हैं ना, गुरु, मित्र, पिता, ये तीनों के लिए इस्तेमाल होता है। गुरु को भी तात कहा जाता है, मित्र को भी तात कहा जाता है और कभी-कभी प्रेमवश जो छोटे अपनी आयु से लोग होते हैं उनको भी तात बोल दिया जाता है और पिता को भी तात कहा जाता है। तो इसका जो सही उत्तर है, कभी-कभी पिता के पिता को भी तात, ये सम्मान सूचक और प्रेम सूचक शब्द है, पहले के समय में इस्तेमाल होता था, तो इसमें घ हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं। देखिए यहाँ पर अब देखिए माता सीता से हनुमान जी जो है वो छोटे थे, छोटे थे, ऐसा इसमें दर्शाया गया है। छोटे का मतलब उन्हें माता कहते थे तो निश्चित रूप से उनका पद जो है वो पुत्र का था तो वो छोटे थे, लेकिन माता सीता ने उन्हें तात कह के संबोधित किया, तो ये प्रेमवश उच्चारित होने वाला शब्द। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन को देखिए, इसमें कहा गया अंधकार दूर था, ये कविता की पंक्ति है, अंधकार दूर था झांक रहा सूर था।
रात तिमिर लापता, चाँद का न था पता, ये आगे की पंक्तियाँ हैं और ये श्याम नारायण पांडे जी के द्वारा लिखी गई कविता है। फ़िलहाल इसमें से आपको ये बताना है कि जो सूर शब्द है, ठीक, सूर शब्द जो है इसका आपको इसमें से अर्थ ढूंढना है। तो ये सूर्य का पर्यायवाची है, वीर को कहा जाता है, अंधे को कहा जाता है या सभी को कहा जाता है। तो घ वाला चुनने में भलाई है। सूर्य को भी सूर्य कहा जाता है, झांक रहा सूर्य था। अब यहाँ देखिए वही शाब्दिक अर्थ है, अंधकार दूर हो रहा है क्योंकि सूर्य जो है वो यानी सूर्यदेव जो है वो झांक रहे हैं, ये तद्भव है। और वीर को भी कहा जाता है सूरमा, बड़े आए सूरमा, तो सूरमा मतलब सूर अर्थात वीर से तात्पर्य, शूर भी बोलते हैं, बड़ा श भी होता है, मतलब जो यहाँ पे तालव्य श है उसका भी इस्तेमाल करते हैं और छोटे स का भी यूज करते हैं। अंधे को भी कहा जाता है जैसे सूरदास जन्मांध थे। चलिए घ वाला हो गया, इसके बाद आगे चलते हैं चालीसवें को देखिए। इसमें विभूति का अर्थ समानता रखता है। विभूति जो शब्द है ना, इसका आपको समान अर्थ रखने वाला शब्द यानी पर्यायवाची ढूंढना है। तो ये राग को कहा जाता है, ऐश्वर्य को कहा जाता है, दोनों को कहा जाता है या विचार को कहा जाता है, बताइए। तो इसमें राख और ऐश्वर्य दोनों का ये पर्यायवाची है और इसीलिए इसका जो ग वाला विकल्प है वो सही होता है। क और ख दोनों यहाँ परफेक्ट है। राग को भी कहा जाता है विभूति, महात्मा जी के यहाँ से विभूति ले आए और भूत भगा दिए, तो वहाँ जो है वो राग का पर्यायवाची हो जाएगा। और वो महान विभूति हैं अर्थात महान ऐश्वर्यशाली हैं, उनके ऐश्वर्य यानी उनके तेज प्रताप की कोई सीमा नहीं। ऐश्वर्य का मतलब सिर्फ नोटों की गड्डियाँ या सोने का ढेर नहीं होता है, कीर्ति से तात्पर्य होता है। चलिए, तो इसका क और ख दोनों सही है, इसलिए हमने ग को चुन लिया है। इसके बाद इकतालीसवें को देखें, असभ्य का पर्यायवाची शब्द जो न हो वो आपको ढूंढना है। तो यहाँ दिया है हीनाचार, कुशील, अवनुग्रही और कनखा। इसमें से असभ्य का मतलब जो सभ्य न हो, उजड्ड हो, बर्बर हो, ऐसे व्यक्ति का आपको पर्याय ढूंढना है। तो हीनाचार यानी जो अपने आचरण से हीन है, तो आचरण से हीन होगा तो निश्चित रूप से असभ्य होगा, ऐसे आप अर्थ निकाल सकते हैं। कुशील, शील का मतलब क्या होता है? सज्जनता, विनम्रता, और यहाँ पर उसके साथ लग गया कु, और कु जो उपसर्ग है ये जिसके साथ जुड़ता है उसके अर्थ को खराब कर देता है। तो कुशील मतलब क्या? जिसका कि आचरण, जिसका कि शील अच्छा ना हो, बुरा आदमी हो, तो उसको भी कहेंगे असभ्य। अव अनुग्रही, अनुग्रही का मतलब होता है जो अनुग्रह करे, और उसमें अव लग गया यानी उसमें अवगुण आ गया, तो ये अवनुग्रही जो आप देख रहे हैं इसका भी अर्थ असभ्य ही होता है। कनखा का मतलब होता है अंकुर या पेड़ की डाली, जो कि अभी नई नई निकली हुई हो, कोपल टाइप की, उसको कहा जाता है। तो ये इसमें से अलग है और हमें जो न हो वही ढूंढना था, तो हमारा घ वाला हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या बयालीस को देखिएगा। उपरोपिका शब्द का आपको समानार्थी ढूंढना है। उपरोपिका जिसे कि रोपा जाए, उखाड़ कर फिर रोपा जाए या सीधा सीधा रोप दिया जाए। तो यहाँ दिया है किसलय, प्ररोह, कनखा और सभी। तो इसमें हो जाएगा सभी। अभी आपने कनखा का देखा ना, कनखा मतलब होता है अभी नई नई निकली हुई डाली या ताजा अभी कोमल जो पत्तियाँ होती हैं या पंखुड़ियाँ, अंकुर आदि होते हैं, उनको कहा जाता है। प्ररोह का भी वही तात्पर्य है और किसलय का अर्थ होता है कोपले, तो वही समान अर्थ रखते हैं और इसीलिए हम घ वाले को चुनते हैं। ठीक, इसका सही उत्तर घ हो जाएगा। अग्निशिखा, अब इसका आपको पर्यायवाची ढूंढना है। ये है प्रश्न संख्या तिरालीस। भस्मनी दिया है, लूका दिया है, शिखा दिया है और सभी दिया है।
तो इसमें सभी हो जाएगा। अग्निशिखा यानी आग की लपटें जो कि भस्म करती हैं तो भस्मनी हो जाएंगी। कहते हैं ना गांव में कि लूक जल रही है, तो लूक का मतलब होता है आग की लपट। कुछ देहाती शब्द भी होते हैं, वो काफी करीब होते हैं। और उसके बाद शिखा, शिखा वैसे तो चोटी को भी कहा जाता है, जो मस्तक पे पीछे के हिस्से में ऐसे चुंडी रखी जाती है, वो शिखा स्थल होता है। लेकिन शिखा का एक तात्पर्य अग्नि शिखा से भी होता है, यानी जो आग की ज्वाला है, तो इसका जो घ वाला है वो सही। इसके बाद चौवालीसवें को देखिए, अतिक्रमण, संक्रामक, अतिचरण, अतिचार, ये सब पर्यायवाची किसके हैं? देखिए यहाँ उल्लंघन दिया है, शाश्वत दिया है, मूर्खता दिया है और सभी दिया है। तो यहाँ जो आप देख पा रहे हैं ना, क, ख और ग, इसमें जितने भी शब्द दिए हैं उन सभी से तो ये समानता रख नहीं सकता, कोई एक ही होगा, तो घ वाला हमारा नहीं हो सकता। बचते हैं तीन विकल्प, उसमें से आपको ढूंढना है। और चौवालीसवें का जो सही उत्तर है, ध्यान से पहले देख लीजिएगा, इसका जो सही उत्तर है वो क हो जाएगा। ये सब उल्लंघन के पर्यायवाची। अतिक्रमण का मतलब क्या होता है? आप अपनी सीमा को पार करके दूसरे की सीमा में प्रवेश कर रहे हैं, अर्थात उस सीमा का उल्लंघन कर रहे हैं। संक्रमण का भी वही मतलब होता है, संक्रामक यहाँ नहीं होना चाहिए था, संक्रमण होना चाहिए था। संक्रमण का मतलब है कि आप अपनी सीमा को छोड़कर दूसरे के इलाके में जा रहे हैं और दोनों का मेल हो रहा है तो संक्रमण हो रहा है। अतिचरण का भी वही अर्थ है, अतिचार का भी वही अर्थ है, तो ये सब समानार्थी हैं, उल्लंघन से ये मैच करेंगे। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 45, यहाँ देखिए, अग्नि, वैसंदर, कृपीट योनि, वहनी, ये सब पर्यायवाची शब्द हैं। किसके पर्यायवाची हैं? तो शोचित केंसन के, यहाँ देखिए शोचिस केंसन, थोड़ा सा शब्द जो है वो तिरछा है। इसके अलावा तनूनपात है, उर्ष बुद्ध है और सभी है। तो यहाँ घ वाले को चुन लीजिए, जब इतना भयंकर शब्दमाला आपको दिखाई देना तो उसमें जो सभी वाला ऑप्शन होता है उसको चुन लेना चाहिए। ऐसा आप यूपीएससी जैसे जो टफ लेवल के एग्जाम है उसमें भी कर सकते हैं। जब सभी सत्य हैं वाला ऑप्शन, इस तरह के टेढ़े टेढ़े भारी भारी भरकम जो सेंटेंस होते हैं उनके सही होने की संभावना होती है, तो घ वाला हो जाएगा। ये सब आग के पर्यायवाची, इतने सारे पर्यायवाची हैं और ये थोड़े से हैं, काफी ज्यादा होते हैं। ये जितने भी आप देख रहे हैं ना अग्नि के पर्यायवाची। इसके बाद 46 को देखिए, यहाँ कहा गया कि ध्वांत, ये जो ध्वांत शब्द दिया है ना, ध है आधा और इसके बाद ध्वांत है, तो ध्वांत का समानार्थी बताइए। तमिस्र होता है, तमस होता है, अंधेरा होता है या सभी होता है? और 46 इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से घ हो जाएगा। ये सभी का पर्यायवाची होता है। ध्वांत मतलब होता है अंधेरा, ठीक। तमिस्र उसी को कहा जाता है, तमस कहा जाता है, अंधेरा कहा जाता है, किल्विस कहा जाता है, तमराज किल्विस, और सभी इसमें हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 47 को देखिए। बटाऊ अच्छा शब्द है, काफी अच्छा लग रहा है। तो बटाऊ शब्द का आपको समानार्थी ढूंढना है। इसमें दिया है पाहुना, प्राघूर्ण, आगंतुक, सभी। तो सभी हो जाएगा। बाहर से जो आए वो भी बिना तिथि बताकर, उसको कहते हैं अतिथि। और पहले के जमाने में लोग बड़ा सत्कार करते थे, आजकल बिना फोन किए पहुंच जाइए तो भगा देंगे, गुस्से में आ जाएंगे कि बताकर आना चाहिए था, हम तुम्हारे लिए खाना थोड़े बनाए। खैर, तो यहाँ पर पाहुने जो होते थे ना, मतलब ये संबंधी होते थे, रिश्ते लेकर आते थे या पहले से संबंध जुड़ा रहता था, तो ये अकस्मात ही आ टपकते थे और इनको यथोचित सत्कार देना पड़ता था। तो इन्हें प्राघूर्ण, यहाँ पाहुना शब्द जो है ये तद्भव है और प्राघूर्ण उसी का तत्सम है। आगंतुक भी यहाँ कहा जाता है, मेहमान कहा जाता है। तो ये सब शब्द किससे तात्पर्य रखते हैं? ये बटाऊ से समानता या समान अर्थ रखते हैं।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 48 और इसे अब छोटा करना पड़ेगा थोड़ा सा क्योंकि जो वाक्य है लंबा है। यहाँ कहा गया, इसे देखिए पूरा प्रश्न लगभग दिखाई दे रहा है। इसमें कहा जा रहा है कि तारापथ, सुख्यर्तन, महानील, कित, विहासय, माफ कीजिएगा, विहायस और दिव, ये दिया है ना इतने सारे, ये सब पर्यायवाची शब्द हैं। किसके पर्यायवाची हैं आपको बताना है। यहाँ जितने भी शब्द हैं उनको बहुत ध्यान से देख लीजिएगा। तारापथ, सुख्यर्तन, महानील, कित, विहायस और दिव। यहाँ दिया है अभ्र, बादल, द्यौ और क और ग दोनों सही है, ऐसा भी दिया हुआ है। तो इसका घ वाला चुन लीजिए। अभ्र और द्यौ दोनों अंतरिक्ष को कहा जाता है, विशाल अनंत अंतरिक्ष जिसे कि आप स्पेस कहते हैं, उसकी कोई सीमा और छोर नहीं है, आज तक वैज्ञानिक ढूंढ रहे हैं, उसी को कहा जाता है द्यौ, उसी को कहा जाता है अभ्र, और उसी के लिए इतने सारे शब्द जो हैं वो पर्यायवाची के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। बादल तो ये वायुमंडल की चीज है, ये दूसरी बात। चलिए तो इसका घ वाला हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए उनचासवां प्रश्न, और इसमें कहा गया कि बाखर और बगर, इसके साथ दिया है बाड़ा, ये तीन शब्द है ना, समानार्थी किसके हैं बताइए। ये आंगन के समानार्थी है यानी पर्यायवाची है, आकाश को कहा जाता है, हवेली को कहा जाता है या सभी को कहा जाता है। तो यहाँ आप सोच रहे होंगे कि आकाश का ये पर्यायवाची कैसे होगा, लेकिन होता है। पर्यायवाची शब्दों में थोड़ी सी अनिश्चितता होती है, वो कभी-कभी ऐसे शब्दों के साथ समानता रख लेते हैं जिनका कि हम सोचे नहीं रहते हैं, कल्पना नहीं किए रहते हैं। तो इसका घ हो जाएगा। ये हवेली और आंगन के तो पर्यायवाची होंगे ही, उसके साथ साथ ये आकाश के भी पर्यायवाची होते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, पचासवें और अंतिम प्रश्न को देखते हैं, क्योंकि ये सेक्शन वाइज टेस्ट है तो इसमें साठ प्रश्न नहीं है, पचास है, और ऐसे बहुत सारे टेस्ट आपको मिलेंगे। तो इसमें कहा गया कि अरुण प्रिया, सुखनिता, ये दो शब्द है ना, किसी स्त्री को संबोधित किया जा रहा है, तो ये संबोधन किसका है, आखिर कौन सी स्त्री या कौन सी महान महिला यहाँ से चुनी जाएंगी। तो लक्ष्मी जी का पर्यायवाची है, सूर्यदेव की पत्नी संध्या का पर्यायवाची है, अप्सराओं का पर्यायवाची है, या इंद्राणी अर्थात इंद्र की जो पत्नी है शची, उनका पर्यायवाची। तो निश्चित रूप से ये अप्सराओं का पर्यायवाची है। अप्सराओं को अरुण प्रिया और सुखनिता कहा जाता है। बाकी जो है उन्हें आप देख ही रहे हैं, इनका अर्थ बताने की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ तक हमने ये पर्यायवाची शब्दों का जो एक सेक्शनल टेस्ट था इसे कंप्लीट किया है। और भी बहुत सारे फुल लेंथ और हाफ लेंथ या सेक्शन वाइज जो टेस्ट है वो आपको लगातार मिलते रहेंगे, लेकिन इसमें इतना ही। लगे रहिए लगातार, और तब तक के लिए नमस्कार।